दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप अपने sbi के new atm card ka pin generate कर सकते हो एटीएम मशीन में जाके। और न्यू पिन को जनरेट करने के लिए अपने sbi का अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर आपको मालूम होना चाहिए और वो मोबाइल नंबर आपके पास एक्टिव होना चाहिए कि आपके फोन में हो। तो ये दोनों चीजें पिन जनरेट करते टाइम आपको जरूरत पड़ेगा। और वीडियो में मैं आपको पूरा कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप अपने new atm card ka pin generate कर सकते हो ईजी वे में। तो वीडियो में जो बताए गए स्टेप्स होंगे आपको उसे अच्छे से ध्यान से फॉलो करना है। वीडियो के किसी भी पार्ट को आपको स्किप नहीं करना है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो आपको अपने sbi new atm card को किसी भी sbi atm machine में जाना है लेके, कोई भी sbi atm machine में आपको जाना है जो आपके नज़दीकी में होगा। sbi atm machine में आने के बाद अपने atm card को एटीएम मशीन में कुछ इस तरीके से इंसर्ट करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो। अब उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आएगा, इंटरनेशनल और डोमेस्टिक का। तो आपको यहाँ पे डोमेस्टिक वाले ऑप्शन को चूज करना है। फिर थोड़ा सा यहाँ पे आपको वेट करना है। फिर उसके बाद आपका ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग में होगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब उसके बाद यहाँ से आपको लैंग्वेज चूज करना है, हिंदी या इंग्लिश में अपने एटीएम मशीन को यूज करना चाहते हो तो यहाँ से आपको अपने अकॉर्डिंग लैंग्वेज चूज करना है। लैंग्वेज चूज करने के बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में पिन जनरेशन का ऑप्शन दिखेगा, बस आपको यहाँ पे आ जाना है। उसके बाद आपको अपने sbi का अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है। जो आपका अकाउंट नंबर होगा आपके पासबुक में फ्रंट पेज में मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे अपना सही अकाउंट नंबर फिल करके प्रेस if correct वाले ऑप्शन को चूज करना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, जो आपका बैंक अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा, लिंक होगा, यहाँ पे आपको वही मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे प्रेस if correct वाले ऑप्शन को चूज करना है। अब उसके बाद अपने atm card को यहाँ से एटीएम मशीन से निकालना है। अब उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे sbi की तरफ से एसएमएस आएगा, जिसमें कि sbi की तरफ से आपको 4 डिजिट का अपने एटीएम का पिन मिलेगा। वो पिन आपका टेम्पररी है, आपको अपना नया पिन बनाना है sbi atm machine में जाके। नया पिन नंबर आपको सेट करना है 24 घंटे के अंदर, जैसे कि आप यहाँ पे एसएमएस में देख सकते हो। तो बस आपको ये पिन जनरेट करने के बाद किसी भी sbi atm machine में जाना है 24 घंटे के अंदर। फिर उसके बाद उसी तरीके से अपने atm card को एटीएम मशीन में इंसर्ट करना है और यहाँ पे आपको डोमेस्टिक वाले ऑप्शन को चूज करना है। उसके बाद प्रोसेसिंग में होने में समय लगेगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा वेट करना है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको लैंग्वेज चूज करना है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको बैंकिंग वाले ऑप्शन में आना है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको बैंकिंग वाला ऑप्शन दिख जाएगा, बस आपको यहाँ पे बैंकिंग वाले ऑप्शन में आना है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे राइट हैंड साइड में पिन चेंज वाला ऑप्शन मिलेगा, बस आपको यहाँ पे आ जाना है। 10 से लेकर 99 के बीच में आपको रैंडमली कोई भी दो नंबर यहाँ पे फिल करके आपको यस करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना करेंट पिन फिल करना है, जो आपको एसएमएस के थ्रू रिसीव हुआ होगा, यहाँ पे आपको वही 4 डिजिट का पिन नंबर फिल करना है। अब उसके बाद नया पिन नंबर बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप अपने new atm card का 4 डिजिट का पिन नंबर बना सकते हो अपने अकॉर्डिंग। ये पिन नंबर आपको याद रखना है, फ्यूचर में जब भी आप एटीएम मशीन से कोई भी ट्रांजेक्शन करोगे तो यहाँ पे आपसे पिन पूछा जाएगा, तो आप यहाँ पे यही पिन नंबर फिल करके उस ट्रांजेक्शन को पूरा कर सकते हो। पिन नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे री इंटर your new pin में आपको दोबारा से वही सेम पिन नंबर फिल करना है। पिन नंबर आप जैसे ही फिल करोगे तो ट्रांजेक्शन पूरा होने के बाद जो आपका नया पिन होगा आपके atm card में सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने new atm card ka pin generate कर सकते हो, नया पिन बना सकते हो।
उम्मीद करता हूँ वीडियो में बताए गए सारे स्टेप्स आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा तो वीडियो को लाइक करें एंड दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें।